Everyone, this is Manoj Kumari. Welcome in my YouTube channel Maths Friend. And today we are going to start the important questions on the topics. Topics हैं time, measurements of length, weight and capacity, money and estimation. ये फोर टॉपिक बेटा हम इसमें ले रहे हैं और इनके जो most important question second term के हिसाब से बने हैं वो मैं आपको करवाने जा रही हूँ। तो स्टार्ट करते हैं इसमें, और ये है हमारा part number second. Part first की जो वीडियो थी उसमें ट्वेंटी क्वेश्चन दिए थे, उससे पहले चार टॉपिक के थे। अब ये जो पार्ट है हमारा कौन सा पार्ट है, पार्ट सेकंड। पार्ट फर्स्ट की वीडियो पहले भेज चुके हम। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट कहता है कि write the time the given clock in the given clock, कि ये क्लॉक गिवन है इसमें क्या लिखना है, हमने टाइम लिखना है। क्या लिखना है, टाइम। तो देखो बेटा ये तो हमारी कौन सी है, आवर हैंड, और ये कौन सी हमारी मिनट हैंड। तो ट्वेल्व पर है तो कंप्लीट बज गए, कितने बज गए, टू। तो इसको लिख सकते हैं हम टू, दो डॉट लगाएँगे ऐसे जीरो जीरो, कि इसमें टू बज गए हैं, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर। अब देखिए सेकंड पार्ट, ये सेकंड वॉच दे रखी है, इसमें देखो थ्री है, थ्री से थोड़ी सी आगे है ये, और ये किस पे है, सिक्स पे। तो जिस पर हमारी मिनट हैंड है उतने मिनट हो गए, और इसमें हम फाइव की टेबल पढ़ेंगे तो फाइव सिक्स जा कितना होता है, थर्टी। इसका मतलब थ्री बज के कितने मिनट हो गए, थर्टी। तो इसको क्या लिख सकते हैं बेटा हम, थ्री थर्टी। क्या लिख सकते हैं, थ्री थर्टी। ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट देखिए इस क्लॉक में ये तो क्या है बेटा हमारी आवर हैंड, ये बड़ी वाली क्या है, मिनट हैंड। तो ये नाइन के नज़दीक सी है ना, और ये जो आवर हैंड है वो कहाँ पर है, नाइन, सॉरी मिनट जो हैंड है वो कहाँ पर है, नाइन पर है। तो फाइव नाइन जा कितना होता है, फोर्टी फाइव। तो इसका मतलब एट बज के कितने मिनट हो गए, फोर्टी फाइव, ठीक है। तो ये क्या आ गया हमारा आंसर, ये क्या आ गया आंसर। तो इस तरह से अगर क्लॉक बनी हुई हो तो हम उसमें बता सकते हैं कि इसमें कितना टाइम हो गया। मिनट के लिए हम फाइव की टेबल पढ़ेंगे कि कितने की मिनट हो गए, और अगर मिनट है ट्वेल्व पर है इसका मतलब कंप्लीट बज गए। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन में देखिए क्या है बेटा, राइट द टाइम. हमें क्या लिखना है, टाइम लिखना है यूजिंग ए एम और पी एम। तो ए एम और पी एम, ए एम बेटा जो ट्वेल्व जो दोपहर के बारह बजते हैं उससे पहले का जो टाइम है उसको ए एम मतलब एंटी मेरिडियन, और पी एम का मतलब होता है पोस्ट मेरिडियन। और उसके बारह दोपहर के बारह बजे के बाद से रात के बारह बजे के पहले क्या टाइम होता है उसके साथ क्या लगाते हैं हम, पी एम लगाते हैं। अब देखो five forty in the evening, evening में, इवनिंग में क्या लगेगा बेटा, पी एम लगेगा। तो हम इसको लिख सकते हैं फाइव फोर्टी पी एम। क्या लिख सकते हैं, फाइव फोर्टी पी एम। तो ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड कहता है कि राइट टाइम, टाइम लिखना हमने टू आवर्स आफ्टर, आफ्टर का मतलब बाद में, two hours after eight thirty A M, A M मतलब सुबह का टाइम बेटा, कि एट थर्टी के दो घंटे बाद। देखो एट थर्टी के वन आवर बाद कितना हो जाएगा नाइन थर्टी, और नाइन थर्टी के एक घंटे बाद कितना होगा टेन थर्टी, मतलब एट के बाद नाइन, नाइन के बाद टेन, तो जो आंसर आ जाएगा वो हमारा कितना आ जाएगा टेन थर्टी, और बारह बजे से पहले का ही टाइम है तो इसको लिख देंगे ए एम, क्या लिख देंगे A M. Question number four, question number four में क्या है बेटा, express the following using twenty four hour clock. देखो हम जो मोस्टली टाइम देखते हैं वो कौन सी क्लॉक होती है हमारे पास, ट्वेल्व आवर क्लॉक। अब हम क्या सीख रहे हैं कि ट्वेल्व आवर क्लॉक में, ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक में अगर हमें टाइम बताना हो तो कैसे बताएँगे। देखो बेटा टोटल इसमें फोर डिजिट बनानी पड़ती है, जैसे हमने लिख लिया ऐसे डिनोट कर दिया इसे वन टू थ्री फोर, ठीक है। अगर पीएम का टाइम दे रखा है और इसको ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक में कन्वर्ट करना है तो फोर है ना बेटा, तो इसमें ट्वेल्व ऐड कर दो, कितना ऐड कर दो ट्वेल्व, तो इसको कितना आ जाएगा सिक्सटीन, और ये कंप्लीट बजे हैं तो कितना होगा जीरो जीरो आवर्स, ये कितना आ जाएगा सिक्सटीन हंड्रेड आवर्स टाइम हो गया किसमें, ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक में, ठीक है बेटा। तो इस टाइम को हम ट्वेंटी फोर आवर क्लॉक में ऐसे कन्वर्ट कर सकते हैं। सेकंड, अब देखो सेकंड देखिए, सेकंड में क्या है, नाइन ए एम दे रखा है, कितने दे रखे हैं नाइन ए एम, तो नाइन ए एम में हमने फोर डिजिट बनानी है, तो देखो नाइन और आगे कम, कंप्लीट बजे और कुछ है नहीं, तो नाइन को हम क्या लिख सकते हैं जीरो नाइन, तो ये ए एम के लिए हो जाएगा zero nine double zero hours. तो नाइन ए एम को हम ट्वेंटी फोर आवर्स क्लॉक में इस तरह उसके टाइम में कैसे लिख सकते हैं zero nine nine zero nine zero zero hours. Clear बेटा? Yes. Question number five, question number five क्या है, कन्वर्ट डेज इनटू आवर्स। तो क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या करेंगे कि भाई डेज को आवर में कन्वर्ट करना है, तो देखो वन डे में कितने आवर होते हैं, ट्वेंटी फोर आवर्स होते हैं। तो इसमें फर्स्ट है फोर डेज को कन्वर्ट करना है, किसमें कन्वर्ट करना है हमने, आवर्स में। तो आवर के लिए किसने मल्टीप्लाई कर दो इसको मैं ट्वेंटी फोर से, तो फोर फोर जा सिक्सटीन, फोर टू जा एट और वन नाइन, तो कितना आ जाएगा नाइन्टी सिक्स आवर्स। कितना आ जाएगा बेटा नाइन्टी सिक्स आवर्स आ जाएगा। अब देखिए सेकंड पार्ट, अब सेकंड पार्ट में क्या है, convert into minutes, seven hours और थर्टी फाइव मिनट्स को हमें कन्वर्ट करना है किसमें? मिनट में ही कन्वर्ट करना है। तो कैसे करेंगे देखो, मिनट के तो रहने दो मिनट ही, ठीक है, मिनट के तो रहने दे मिनट। और वन आवर में मिनट कितने होते हैं? One hour is equal to sixty minute. One hour में कितने मिनट होते हैं बेटा? Sixty minute. तो सेवन में कितने होंगे? सेवन मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी और प्लस कितना? थर्टी फाइव तो ये कितना हो जाएगा? देखो सेवन सिक्स या कितना होता है? फोर्टी टू, ज़ीरो प्लस में थर्टी फाइव। तो फोर हंड्रेड ट्वेंटी में थर्टी फाइव ऐड कर देंगे, ये फाइव, ये फाइव और ये फोर, तो कितना आ जाएगा ये? Four hundred fifty five minutes आ गए। समझ आया बेटा कि seven hour thirty five minute थे और इसको किसमें कन्वर्ट करना हमने? मिनट में। तो हम क्या करेंगे कि मिनट के तो मिनट ही रहने देते हैं और इसको क्या कर लिया हमने, सेवन आवर को किससे मल्टीप्लाई कर लिया? सिक्सटी से, क्योंकि वन आवर में सिक्सटी मिनट तो सेवन में कितने हो गए? सेवन मल्टीप्लाई बाई सिक्सटी। तो इनको मल्टीप्लाई कर दिया, सेवन सिक्स फोर्टी टू और ये फोर ट्वेंटी में थर्टी फाइव ऐड करने पर ये कितना आ गया हमारा four hundred fifty five minutes. तो ये थे क्वेश्चन टाइम से रिलेटेड। अब नेक्स्ट टॉपिक लेते हैं हम, measurement of length, weight and capacity. इससे रिलेटेड हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं। देखिए अब फर्स्ट पार्ट में सिक्स्थ के फर्स्ट सिक्स क्वेश्चन से हमारा ये टॉपिक स्टार्ट हो जाता है, measurement of length, weight and capacity. तो सिक्स मीटर है बेटा, क्या है ये? सिक्स मीटर है और इसको कन्वर्ट करना है किसमें हमने? सेंटीमीटर में। अब देखो वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? हंड्रेड सेंटीमीटर होते हैं। तो सिक्स मीटर में बोलो कितने होंगे? सिक्स मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड, तो कितना हो जाएगा? सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर। ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर। अब देखिए सेकंड पार्ट। अब सेकंड पार्ट में क्या है बेटा? Five metre sixty two centimetre. तो हम इसको लिख दे फाइव, वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? हंड्रेड। तो फाइव में कितने होंगे? Five multiply by hundred plus में सिक्सटी टू, तो ये कितना आएगा? फाइव हंड्रेड और प्लस में सिक्सटी टू ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा? Five hundred two, five hundred sixty two centimetre. ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर। समझ में आया बेटा? क्योंकि वन मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? हंड्रेड। तो अगर मीटर से सेंटीमीटर बनाएँगे तो मल्टीप्लाई करेंगे हंड्रेड से, और सेंटीमीटर से मीटर बनाएँगे तो डिवाइड करेंगे हम हंड्रेड से। क्लियर? अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए। क्वेश्चन नंबर सेवन में क्या है? सेवन सेंटीमीटर को, सेवन हंड्रेड सेंटीमीटर को किसमें कन्वर्ट करना है? मीटर में। तो सेंटीमीटर से मीटर बनाएँगे तो किससे डिवाइड करेंगे? हंड्रेड से। सेवन हंड्रेड को डिवाइड करो हंड्रेड से, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, तो कितना आ जाएगा? सेवन मीटर। कितना आ जाएगा? सेवन मीटर। ये क्या आ गया हमारा आंसर। अब देखिए सेकंड पार्ट। सेकंड पार्ट में कितना है? नाइन हंड्रेड सेंटीमीटर है। बनाना किसमें है? मीटर में। डिवाइड कर देंगे किससे? हंड्रेड से। Two zero two zero cancel, तो कितना आ जाएगा? नाइन मीटर। ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर। अब देखिए नेक्स्ट किलोमीटर को कन्वर्ट करना हमने मीटर में। किलोमीटर को किसमें कन्वर्ट करना है? मीटर में कन्वर्ट करना है। कन्वर्ट इनटू मीटर। अब देखो वन किलोमीटर में, वन किलोमीटर में वन थाउज़ेंड मीटर होते हैं। वन किलोमीटर में कितने मीटर होते हैं बेटा? वन थाउज़ेंड मीटर होते हैं। तो देखो इसमें सिक्स किलोमीटर का पूछा है। किसका पूछा है? सिक्स किलोमीटर का। तो सिक्स किलोमीटर को मैं मीटर बनाएँगे तो कितना हो जाएगा? वन थाउज़ेंड। ये कितना आ जाएगा? सिक्स थाउज़ेंड मीटर। कितना आ जाएगा? सिक्स थाउज़ेंड मीटर। क्योंकि अगर किलोमीटर से मीटर बनाते हैं तो मल्टीप्लाई करेंगे वन थाउज़ेंड से, और अगर मीटर से हम किलोमीटर बनाते हैं तो डिवाइड करेंगे हम वन थाउज़ेंड से। ठीक है बेटा? सेकंड पार्ट। अब सेकंड पार्ट में भी देखो, ये किलोमीटर है, ये क्या है? मीटर। हमने बनाने क्या है? मीटर ही बनाने हैं। तो मीटर को तो रहने दे as it is seven hundred sixty five metre. और किलोमीटर के बना ले मीटर, किलोमीटर के मीटर बनाएँगे तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे? वन थाउज़ेंड से। तो हो जाएगा seven thousand plus seven six five. ठीक है, ऐड करोगे तो seven thousand seven hundred sixty five metre, ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर। तो ये तो था रिलेशन किलोमीटर और मीटर का। Question number nine, ninth question में देखिए क्या है, कन्वर्ट सिक्स थाउज़ेंड मीटर। हमें कन्वर्ट करना है सिक्स थाउज़ेंड मीटर को किसमें? किलोमीटर में। तो मीटर से क्या बनाने हैं? किलोमीटर। तो किससे डिवाइड करेंगे? वन थाउज़ेंड से। किससे डिवाइड कर देंगे? वन थाउज़ेंड से। तो थ्री जीरो से थ्री जीरो कैंसिल, तो कितना आ जाएगा? Six kilometre. सिक्स थाउज़ेंड में, सिक्स थाउज़ेंड मीटर में किलोमीटर कितने होते हैं? सिक्स किलोमीटर। कितने किलोमीटर होते हैं बेटा? Six kilometre. ये क्या आ गया हमारा answer. Question number ten, ten में क्या है? कन्वर्ट इनटू मिलीलीटर, कि लीटर को कन्वर्ट करना है मिलीलीटर में। तो देखो बेटा वन लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं? वन थाउज़ेंड मिलीलीटर होते हैं। वन लीटर में कितने मिलीलीटर होते हैं? वन थाउज़ेंड मिलीलीटर। तो लीटर से अगर मिलीलीटर बनाएँगे तो मल्टीप्लाई करेंगे हम वन थाउज़ेंड से, और मिलीलीटर से अगर लीटर बनाएँगे तो डिवाइड करेंगे हम वन थाउज़ेंड से। किससे डिवाइड करेंगे? वन थाउज़ेंड से। ठीक है, तो हम क्या करेंगे? लीटर से मिलीलीटर बना रहे हैं तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे? थाउज़ेंड से। तो ये कितना आ गया बेटा? थ्री थाउज़ेंड मिलीलीटर। कितना आ गया? थ्री थाउज़ेंड मिलीलीटर। ये क्या आ गया हमारा आंसर। सेकंड पार्ट, अब सेकंड पार्ट में देखिए क्या है, four litre seven hundred sixty five millilitre. अब देखो किसमें बनाना है हमने? मिलीलीटर में। तो मिलीमीटर को तो रहने दो एज इट इज ही बेटा, ये तो ऐसे कैसा रखा हमने, और लीटर के मिलीलीटर बनाएँगे तो कितने से मल्टीप्लाई करेंगे? थाउजेंड से। तो आ जाएगा four thousand plus seven hundred sixty five. तो इसमें ऐड करेंगे four thousand seven hundred sixty five millilitre, ये क्या आ जाएगा हमारा आंसर।
क्वेश्चन नंबर ये पार्ट नंबर थर्ड थर्ड में क्या है? देखो convert eight thousand millilitre into litre हमें मिलीलीटर से क्या बनाने हैं? लीटर। तो किससे डिवाइड करेंगे? वन थाउज़ेंड से। तो हम एट थाउज़ेंड को डिवाइड करेंगे कितने से? थाउज़ेंड से। Three zero three zero cancel. Answer कितना आ गया? एट लीटर। आंसर क्या आ गया हमारा? एट लीटर। तो ये तो थे लीटर और मिलीलीटर से रिलेटेड क्वेश्चन। अब मेज़रमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन हम कर चुके फाइव। अब फाइव क्वेश्चन हम मनी से रिलेटेड लेते हैं। अब देखिए क्या है, कहता है कि how many twenty five पैसे कोइंस मेक आ रुपी, कि कितने ट्वेंटी फाइव पैसे अगर मिलाएँ तो कितना बन जाए हमारे पास, वन रुपया बन जाए। तो देखो रुपीज वन में, रुपीज वन में कितने पैसे होते हैं बोलो, हंड्रेड पैसे। एक रुपए में कितने पैसे होते हैं बेटा, हंड्रेड पैसे होते हैं, ठीक है। तो देखो ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को कितनी बार प्लस करें कि हंड्रेड आ जाए। ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी फाइव ऐड करोगे तो फिफ्टी, देखो ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी फाइव ऐड करोगे तो फिफ्टी, एक बार और ऐड करो ट्वेंटी फाइव में ट्वेंटी फाइव ऐड करोगे तो कितना होगा फिफ्टी, फिफ्टी फिफ्टी कितना हो जाएगा, हंड्रेड हो गया ना। तो इसका मतलब ट्वेंटी फाइव जो पैसे हैं वो अगर फोर बार ऐड करें, फोर टाइम्स, फोर बार ऐड करें तो क्या हो जाएगा हंड्रेड पैसे, और हंड्रेड पैसे हो जाएगा। वो हमें यही बनाना है कि वन रुपए बनाने के लिए कितने ट्वेंटी फाइव पैसे लगेंगे। तो कितने आए बेटा, हमने कितनी बार किया देखो वन टू थ्री फोर, कि फोर बार अगर ट्वेंटी फाइव पैसे लें तो कितना बन जाएगा, वन रुपया बन जाएगा। तो आंसर कितना आ जाएगा हमारे पास, four. Second question number twelve, question number twelve क्या है, how twenty rupee notes one gets in exchange, exchange of rupees hundred. देखो बेटा सपोज करो आपके पास हंड्रेड रुपये है और आपने उसको क्या करवाने, एक्सचेंज करवाने हैं कि आप जैसे हम कहते हैं ना भाई मेरे पास हंड्रेड का है, मेरे को ट्वेंटी ट्वेंटी के चाहिए, तो इस क्वेश्चन में ये क्या है कि भाई ट्वेंटी ट्वेंटी के मेरे को इतने नोट दो जिससे मेरे पास हंड्रेड बन जाए। मतलब अगर हंड्रेड रुपये बनाने हैं तो ट्वेंटी के कितने नोट चाहिएंगे, तो हमें पता है कि जब हंड्रेड पैसे हो जाएंगे, ठीक है, तो इसमें क्या हो गए ट्वेंटी रुपी नोट्स के लिए, इसने कहता है कि ट्वेंटी रुपी नोट्स है और ट्वेंटी रुपीज नोट्स के लिए हंड्रेड कब बनेंगे। समझ में आ रहा है ना बेटा कि देखो हंड्रेड रुपए का नोट्स है, आपके पास जो नोट है वो कितने का है, हंड्रेड का है, और कहता है कि ट्वेंटी, ट्वेंटी रुपी है, तो ट्वेंटी देखो ट्वेंटी में ट्वेंटी ऐड करेंगे फोर्टी, फोर्टी में ट्वेंटी ऐड करेंगे सिक्सटी, सिक्सटी में ट्वेंटी ऐड करेंगे एट्टी, और एट्टी में ट्वेंटी ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा हंड्रेड।
ठीक है? तो अगर ट्वेंटी रुपीज़ ट्वेंटी रुपीज़ अगर हम फाइव टाइम्स ऐड करें तो कितना आ जाएगा? हंड्रेड रुपये आ जाएँगे। कि बीस रुपए अगर हम पाँच बार प्लस करें, फाइव टाइम्स प्लस करें तो क्या हो जाएगा वो हंड्रेड हो जाएगा। हंड्रेड रुपए के नोट के लिए हमें बीस बीस रुपए के कितने नोट मिलेंगे? फाइव नोट्स मिलेंगे। कितने नोट्स मिलेंगे बेटा? फाइव। हंड्रेड रुपीज़ के नोट्स को एक्सचेंज करवाना है आपने ट्वेंटी रुपीज़ के नोट्स से लेकर तो उसके लिए आपको ट्वेंटी के कितने नोट्स मिलेंगे? फाइव मिलेंगे। कितने मिलेंगे? फाइव। तो इस तरह से आप, ज़रूरी नहीं कि जैसे मैंने हिसाब लगाया वैसे ही लगाओ आप, आपकी मर्ज़ी है, वैसे आपको ये बताना है कि हंड्रेड रुपीज़ का नोट्स है तो आपको ट्वेंटी रुपीज़ के कितने मिलेंगे हंड्रेड के बदले। क्लियर? क्वेश्चन नंबर थर्टीन। अब क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या है? रुपीज़ फाइव को कन्वर्ट करना है हमने किसमें? पैसे में। अब वन रुपीज़ में कितने पैसे होते हैं? हंड्रेड। तो फाइव में कितने होंगे? फाइव को किससे मल्टीप्लाई कर देंगे? हंड्रेड से, क्योंकि वन रुपीज़ में, वन रुपीज़ में कितने पैसे होते हैं? हंड्रेड पैसे होते हैं। तो रुपीज़ से पैसे बनाने हैं तो हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, और पैसे से रुपीज़ बनाने हैं तो डिवाइड कर लेते हैं हम हंड्रेड से। तो फाइव को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा? Five hundred. तो जो हमारा आंसर आ जाएगा वो कितना आ जाएगा? फाइव हंड्रेड पैसे के। फाइव रुपीज़ में कितने पैसे होंगे? हंड्रेड पैसे होंगे। अब हम देखते हैं कि अगर रुपीज़ को हमें ऐड करना हो तो कैसे करेंगे। देखो ये है rupees six point six point, ये लिखते देते हैं रुपीज़ और यहाँ लिख देते हैं हम पैसे। Rupees six point zero five, ये रुपए हो गए, ये पैसे हो गए। अब देखो हमने पॉइंट के नीचे पॉइंट लिख देना है, ये पॉइंट इसको रहने दो बल्कि, क्योंकि हमने रुपीज़ पैसे लिख लिए ना तो पॉइंट लगाने की जरूरत नहीं है। तो और इसमें कितना हो जाएगा? फिफ्टीन रुपीज़ और ये कितना है? सिक्सटी नाइन पैसे। इनको प्लस कर लेते हैं, तो प्लस करेंगे तो कितना होगा? नाइन और फाइव कितने होंगे? फोर्टीन, फोर्टीन कितना होगा? सेवन, और ये कितना आएगा? सिक्स और फाइव कितना हो जाएगा? इलेवन, और ये कितना हो जाएगा? टू। समझ गए ना बेटा? तो ये कितना आ जाएगा? Twenty one point twenty one point seven seven four, इतने रुपीज हो जाएँगे। कितने? Twenty one point seven four. तो अगर हमें रुपीज को ऐड करना है तो इस तरह से दिए गए हैं अगर डेसिमल में, तो हमें क्या ध्यान रखना है? डेसिमल के नीचे डेसिमल आना चाहिए। ये ऐसे, या आप ऐसे कर लो जैसे रुपीज पैसे हैं तो ये रुपीज या पैसे। अब इसी क्वेश्चन को हम दूसरे मेथड से कर सकते हैं, जैसे सिक्स पॉइंट जीरो फाइव हो गया और ये कितना हो जाएगा? Fifteen point six nine. Decimal के नीचे डेसिमल लिख लिया तो ये कितने हो जाएंगे? फोर्टीन, और ये सेवन, और ये कितने हो गए? इलेवन, ये ट्वेंटी टू। तो किसी तरह भी कर लो, आपका आंसर सेम ही आना है, चाहे इस मेथड से कर लो चाहे इसे। इसमें क्या किया हमने, एक तरफ रुपीज लिख लिए, एक तरफ पैसे लिख लिए, इसमें डेसिमल के नीचे डेसिमल। तो कैसे भी करो आपकी मर्जी है, आंसर सही आएगा।
Fifteen question fifteen question में क्या है? One ice cream cost fifteen point five zero rupees है। What is the cost of four ice cream देखो वन आइसक्रीम की कॉस्ट पता है बेटा आपको। वन आइसक्रीम तो फोर कितने में आएगी? देखो कैसे करेंगे। क्या लिखेंगे हम? Cost of one ice cream cost of one ice cream one जो आइसक्रीम है, उसकी कॉस्ट कितनी है? Rupees fifteen point five zero. Cost of one ice cream is equal to rupees fifteen five five fifteen point five zero and cost of four ice cream four ice cream की कॉस्ट कितनी होगी? फिफ्टीन पॉइंट फाइव ज़ीरो को हम मल्टीप्लाई कर लेंगे फोर से। ज़ीरो फोर फाइव जा ट्वेंटी कैरी के टू, फोर फाइव जा ट्वेंटी और टू, ट्वेंटी टू कैरी के टू, फोर वन जा फोर और टू कितने हो गए सिक्स। तो पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो है, इसका मतलब कंप्लीट आ गए। ये कितने आ गए? रुपीज सिक्सटी टू। तो जो फोर आइसक्रीम है वो कितने रुपीज में आएगी बेटा? सिक्सटी टू में। वन आइसक्रीम की कॉस्ट दे रखी थी, फोर की पूछी थी, तो फोर की कैसे आ जाएगी? वन की कॉस्ट दे रखी है तो फोर फोर ज़्यादा में आएगी, ज़्यादा के लिए करेंगे मल्टीप्लाई, तो हमारा आंसर आ गया रुपीज सिक्सटी टू। तो ये तो थे question related to money. Money का टॉपिक कंप्लीट करने के बाद हम हम टॉपिक ले रहे हैं एस्टिमेशन। एस्टिमेशन से रिलेटेड क्वेश्चंस कौन कौन से हम करेंगे देखिए। इसमें कर question number sixteen. Question number sixteen में क्या है? Round off to the nearest tens, कि हमें नीरेस्ट टेंस के राउंड ऑफ़ करना है। अब देखिए इनके सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं वन बाय वन। फ़र्स्ट ये फ़र्स्ट पार्ट है एट्टी थ्री। अब नीरेस्ट टेन है तो वन डिजिट देखेंगे, अगर ये फाइव से कम है तो इसी लाइन में रह जाएगा एट्टी वाली में ही। अगर ये फाइव से ज़्यादा है तो अगली लाइन में, तो थ्री फाइव से कम है ना बेटा, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा? एट्टी ही आ जाएगा, ठीक है, इसी लाइन में रह जाएगा एट्टी, समझ आया। अब देखिए सेकंड पार्ट, अब सेकंड पार्ट में क्या है, फिफ्टी सेवन है, ये जो डिजिट है यूनिट डिजिट, पहले डिजिट को यूनिट डिजिट बोलते हैं, फाइव से ज्यादा है तो नेक्स्ट लाइन में चल जाएगा, कितना आ जाएगा ये सिक्सटी, तो सिक्सटी क्या आ जाएगा हमारा आंसर। अब ये सिक्सटी एट है बेटा, अब सिक्सटी एट ये ये एट जो है फाइव से ज्यादा है ना, तो नेक्स्ट में चला जाएगा, सिक्सटी से अगली लाइन कौन सी होगी सेवेंटी, तो कितना आ जाएगा हमारा जो आंसर है वो कितना आ जाएगा सेवेंटी। तो इस तरह से हम nearest ten round off nearest ten के क्वेश्चन कर सकते हैं। क्लियर बेटा। अब क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, तो क्वेश्चन नंबर सेवनटीन क्या है, राउंड ऑफ़ नीरेस्ट हंड्रेड, हमें राउंड ऑफ़ करना है किसके, नीरेस्ट हंड्रेड के। तो देखिए ये थ्री पार्ट लिए हैं, इनको सोल्व करते हैं हम one by one. Five hundred sixty three, तो जब नीरेस्ट हंड्रेड राउंड ऑफ़ करेंगे तो हम दो डिजिट देखेंगे पीछे के, वंस टेंस। अगर ये फिफ्टी से ज्यादा तो नेक्स्ट हंड्रेड में चला जाएगा, अगर ये फिफ्टी या फिफ्टी ये फिफ्टी से कम है तो इसी हंड्रेड में। अगर ये फिफ्टी या फिफ्टी से ज़्यादा है तो नेक्स्ट हंड्रेड में। ये फिफ्टी से कम है तो इसी हंड्रेड में। तो सिक्सटी थ्री फिफ्टी से ज़्यादा है तो ये नेक्स्ट हंड्रेड में चला जाएगा। कितना जाएगा? सिक्स हंड्रेड ये क्या जाएगा हमारा आंसर। अब देखिए, ये सिक्सटी सेवन क्या है? फिफ्टी से ज़्यादा है ना? सिक्सटी सेवन फिफ्टी से ज़्यादा है तो ये नेक्स्ट हंड्रेड में चला जाएगा। कितना जाएगा? सेवन हंड्रेड ये क्या जाएगा हमारा आंसर? टू हंड्रेड ट्वेंटी थ्री तो ट्वेंटी थ्री है बेटा। ये फिफ्टी से क्या है? कम है तो फिफ्टी से कम है तो कितना आ जाएगा? टू हंड्रेड फिफ्टी से कम है तो आंसर हमारा कितना आ जाएगा? टू हंड्रेड ठीक है? ये तो था round off nearest hundred hundred अब कर रहे हैं राउंड ऑफ़ नीरेस्ट थाउज़ेंड तो राउंड ऑफ़ नीरेस्ट थाउज़ेंड के लिए थ्री डिजिट देखेंगे। वन टेंस हंड्रेड अगर ये फाइव हंड्रेड या फाइव हंड्रेड से ज़्यादा है तो नेक्स्ट थाउज़ेंड पे चला जाएगा। अगर कम है तो उसी थाउज़ेंड में। तो six hundred thirty five five hundred से ज़्यादा है ना बेटा? तो अगले थाउज़ेंड में चला जाएगा। तो इसका आंसर आ जाएगा फाइव थाउज़ेंड फोर थाउज़ेंड था ना तो नेक्स्ट कौन होगा? फाइव थाउज़ेंड सेकेंड पार्ट ये क्या है? Five thousand six hundred twenty five ये फाइव हंड्रेड से ज़्यादा है। ये क्या है? फाइव हंड्रेड से ज़्यादा। तो नेक्स्ट थाउज़ेंड में चल जाएगा। नेक्स्ट कितना होगा? सिक्स फाइव से नेक्स्ट सिक्स होगा। तो आंसर आ जाएगा सिक्स थाउज़ेंड अब देखिए six thousand two hundred thirty seven ये जो डिजिट है, ये फाइव हंड्रेड से कम है ना तो ये इसी थाउज़ेंड में रह जाएगा सिक्स में ही। तो आंसर कितना आ जाएगा हमारा सिक्स थाउज़ेंड तो अगर हमें राउंड ऑफ़ नीरेस्ट थाउज़ेंड करना हो तो लास्ट के कितने डिजिट देखेंगे? थ्री मतलब हंड्रेड देखेंगे कितना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइनटीन अब नाइनटीन क्वेश्चन में देखिए क्या है बेटा? Estimate sum rounding off nearest tens nearest ten से ये सम करना हमें। देखो सिक्सटी फाइव डिजिट मैंने क्या कहा था? अगर यूनिट डिजिट फाइव या फाइव से ज़्यादा है तो नेक्स्ट में चल जाएगा। तो ये तो कितना हो जाएगा? सेवेंटी और ये वन जो है, ये फाइव से कम है तो इसी लाइन में रह जाएगा ये एटी। इनको कर देंगे प्लस एट और सेवन, ये कितने आगे? फिफ्टीन। तो वन फिफ्टी क्या आ जाएगा हमारा आंसर। नेक्स्ट देखिए question number twenty. Estimate the products by rounding off fifty eight multiply by thirteen nearest ten. Nearest ten multiply करनी है। तो देखो फिफ्टी एट है बेटा, ये क्या है फिफ्टी एट तो फाइव एट जो है फाइव से ज़्यादा है ना तो कितना हो जाएगा ये? सिक्सटी हो जाएगा। इसकी मल्टीप्लाई कर देंगे किससे? ये थर्टीन है, ये यूनिट डिजिट है फाइव से कम है तो इसी में रह जाएगा टेन तो इसमें कैसे मल्टीप्लाई करोगे? इस इसकी मल्टीप्लाई कर दो सिक्स वन जा सिक्स और ये ज़ीरो काउंट करके लिख दो वन और ये टू तो कितना आ जाएगा? सिक्स हंड्रेड क्या आ जाएगा हमारा आंसर। तो ये तो था टॉपिक हमारा एस्टिमेशन का। तो ये हमारी वीडियो का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन थे सेकंड टर्म के एग्जाम के लिए, उसका सेकंड पार्ट है। ट्वेंटी क्वेश्चन हमने फर्स्ट पार्ट में करवाए हैं आपको प्रैक्टिस, और ट्वेंटी क्वेश्चन ही सेकंड पार्ट में प्रैक्टिस करवाए हैं। और बिल्कुल इजी वे से बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट आपको क्लियर करने की कोशिश की है। एंड आई होप ये आपको समझ में आ गए भी होंगे। अगर समझ में आ गए हैं तो वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर लो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो। Now thanks for watching बेटा।